Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे। आप लोग सोच रहे होंगे इतना अंधेरा, तो जी हाँ, अभी टाइम हो रखा है, सुबह के बजे हुए हैं साढ़े पाँच और जो आपको दिख रहा था वो बस चाँद दिख रहा था, क्योंकि अंधेरा काफ़ी है साढ़े पाँच बजे। तो बस अभी पाँच दस मिनट पहले मैं उठी हूँ और आज मेरा बहुत अलग सा रूटीन आपके साथ शेयर किया है और I hope आप सभी को ये मुझे लग रहा है आज का वीडियो बहुत पसंद आएगा, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। तो सबसे पहले लग गई हूँ मैं आके किचन में, क्योंकि अभी बाहर अंधेरा तो खैर लाइट चला लूँगी मैं बाहर, लेकिन ठंडी भी काफ़ी है, जिसकी वजह से मैंने सोचा आज मुझे बच्चों के टिफ़िन में बनाना है हलवा, और जिसके लिए सूजी को भूनने के लिए कम से कम दस पंद्रह मिनट का टाइम लगता ही लगता है। तो मैंने सोचा चलिए इसी को पहले भूज देती हूँ। तो सात आठ मिनट इसको भूनते हुए मुझे हो गए थे और अभी बस इसमें थोड़ा सा मैंने डाल दिया है घी। और अभी देखिए फाइनली ये इतना तैयार हो गई है भुन के। तो अभी इसको मैं साइड रख दूँगी, क्योंकि इतना जल्दी से अभी नहीं बनाऊँगी, फिर बच्चों के लिए ठंडा हो जाएगा ज़्यादा ही मतलब। तो यहाँ पे कर रही हूँ पानी गर्म, क्योंकि सुबह सुबह सबसे पहले बासी मुँह मैं पीती हूँ पानी गर्म, तो बस अपने लिए पानी पीने के लिए। और यहाँ पे देखिए पानी मेरा गर्म हो चुका है और ये ना मम्मी ने मशीन लगा दिया था जैसे दूध, तो घी देखिए निकल आया है, लेकिन अभी इसको बाद में निकालेंगी। ये दूध का काम मम्मी करती हैं चलाने वलाने का। तो बस यहाँ पे हो गया था पानी गर्म और पहले पी लेती हूँ पानी और उसके बाद से फिर शुरू होंगे मेरे काम जो सुबह के, मतलब सुबह सुबह ना फुल एनर्जी के साथ सुबह सुबह उठ के लगना पड़ता है, तब जाके कहीं काम हो पाते हैं। और अभी तो ठंडी काफ़ी हो रखी है, जिसकी वजह से मैंने पूरा पैकअप कर रखा है, जूते वगैरह सब कुछ पहन के, क्योंकि खुले घर में तो फिर और ज़्यादा ही ठंडी लगती है। तो पानी वानी पी के फिर मैं आ गई थी यहाँ आँगन में और यहाँ पे बल्ब जला लिया था, लेकिन फिर भी ना <clears throat> अंधेरा तो है ही। तो अभी लगा देती हूँ सबसे पहले बासी आँगन की झाड़ू। और वैसे तो आ, आ, वैसे तो मतलब ये हाँ अभी तो जैसे ननद मेरी लगा देती हैं ये वाली झाड़ू, तो मैं थोड़ा सा अगर लेट भी उठ जाती हूँ आधा घंटा तो मेरा चलता है, लेकिन अभी वो नहीं है तो फिर मुझे आधा घंटा और पहले उठना पड़ता है, क्योंकि ये सबसे पहले झाड़ू वगैरह लगानी पड़ती है और आँगन हमारा काफ़ी काफ़ी बड़ा है। तो बस अभी यहाँ पे झाड़ू लगा दूँगी सारा कुछ, फिर उसके बाद सुबह की चाय वगैरह और वो सारी चीज़ें। और देखिए गाँव में मतलब जैसे पोछा वगैरह का काम तो कम होता है अगर पक्के घर नहीं है तो, लेकिन झाड़ू का बहुत ज़्यादा होता है। और उधर रूम में मम्मी झाड़ू लगा रही थी, क्योंकि अभी आपने पूरा घर मैंने कभी ऐसे आपको दिखाया नहीं है, घर काफ़ी बड़ा है, एक इंसान <laughs> के लिए झाड़ू लगाना थोड़ा सा मुश्किल होता है पूरे में।
तो बस आँगन वांगन की और ये सब झाड़ू करके फिर मैं दोबारा से आ गई हूँ किचन में। और अभी यहाँ पे बनाने रख दूँगी चाय और फिर उसके बाद अभी बच्चों का जो टिफ़िन है उसको भी तैयार कर दूँगी। फिर उसके बाद मैं बच्चों को उठाती हूँ जाके, फिर उसके बाद नहलाना धुलाना, बच्चों को तैयार करना सबसे बड़ी बात हो जाती है ना, छोटे बच्चे हैं तो एक घंटे का टाइम अलग से बच्चों के लिए निकालना ही पड़ता है तैयार करने के लिए सब कुछ, तब जाके, नहीं तो काम उतने टाइम में काफ़ी और हो जाए। तो फटाफट से मैंने दोनों गैस चला ली हैं क्योंकि अभी फिर लेट हो रहा था। तो यहाँ पे देखिए चाय बन गई है और ये यहाँ पे हलवा, इसमें मैंने पानी डाल दिया। भून तो पहले ही दी थी ना, तो इसकी वजह से अभी थोड़ा सा फिर ठंडी हो गई थी तो, लेकिन अभी थोड़ी देर में बन जाएगा, थोड़ा सा टाइम और लगेगा इसको। तो नाश्ता वगैरह कोई करता नहीं है, जैसे सुबह सुबह गाँव में सीधा खाना ही बनता है, नहीं तो सुबह का सोचिए जैसे नाश्ता तैयार हो जाता तो फिर इसको मैं एक्स्ट्रा बना देती, लेकिन मैंने एक्स्ट्रा इसीलिए नहीं बनाया, बस बच्चों के टिफ़िन में चला जाएगा उतना ही बनाया है, क्योंकि चाय वगैरह ये सारी चीज़ें पी लेते हैं, जिसको चाय पीनी है, जिसको दूध पीना है, और बाकी का फिर एक ही बार खाना बनता है, नाश्ता वगैरह नहीं बनता है, ना कोई करता है। तो ये रेडी हो गई है चाय मेरी और पापा जी की। सुबह सुबह हम दो लोग ही चाय पीते हैं, मम्मी थोड़ा लेट से पीती हैं। और अभी देखिए ये सब करने में बज गए थे साढ़े छः साढ़े छः हो गए थे, साढ़े पाँच से। और अभी थोड़ा थोड़ा जैसे यहाँ से अभी सूरज अभी निकला नहीं है, निकलेगा, थोड़ा सा उजाला दिख रहा है, क्योंकि आजकल सर्दी के टाइम में थोड़ा लेट से सूरज निकल रहा है। तो बस थोड़ा सा मैंने बाहर का आपको दिखा दिया कैसा हो रखा था। और अभी आ गई हूँ मैं यहाँ रूम में, और अभी इन लोगों को उठाऊंगी और पहले मैं पी लेती हूँ चाय। ठंडी में चाय एक बार हो या दो बार हो, तीन बार हो, बस पीने का मन करता ही करता है। वैसे जितना भी चाय पीजिए उतना ही नुकसान करती है, सब जानते सब हैं, लेकिन मानना कोई नहीं चाहता है।
जल्दी खड़े हो जाओ।
तो यहाँ पे अभी इन लोगों से बोल रही हूँ, ये लोग सुबह सुबह उठने में ना बच्चे ऐसे ही करते हैं, मेरे नहीं शायद सबके ही करते होंगे।
जल्दी एक मिनट में आ जाओ। ठीक है बुरुश।
तो यहाँ पे देखिए पानी गर्म कर दिया है दो बाल्टी सुबह सुबह, क्योंकि फिर लाइट चली जाती है। तो इससे मैं बच्चों को नहला दूँगी एक बाल्टी से, और एक बाल्टी हो जाता है। जैसे बर्तन वर्तन धोने हुए सुबह सुबह, फिर ठंडा पानी होता है काफ़ी, तो धोने का मन नहीं होता, तो इस वजह से।
चलो ब्रश करो फटाफट। ठीक है।
तो अभी ये इस इसकी बर्फ़ी जैसी जम गई थी पूरी, और बच्चे इसी तरीके का पसंद करते हैं।
तू जा फटाफट।
थोड़ा सा अगर इसको गीला रखो तो गीला नहीं पसंद करते, तो मैंने दोनों के टिफ़िन लगा दिए और बुरुश वगैरह दे दिए इन लोगों को। ये अभी दस पाँच मिनट लगाएंगी, उतने में मैं इनका पानी भर के और टिफ़िन लगा के सब कुछ रेडी कर दूँगी।
क्या?
और अभी मैं लेके आ गई हूँ एक साथ दोनों लोग को बा, बाथरूम में, क्योंकि अभी बाहर वहाँ पे ठंडी लगती है जहाँ पे समर है, नहीं तो मैं वहीं पे नहला देती थी, लेकिन अभी वहाँ खुला है तो ठंडी लगती है, इस वजह से बच्चों को फिर मैं बाथरूम में ले जाके नहला देती हूँ। बाथरूम बाहर है घर के।
तो यहाँ पे बस इनको नहला के लेके आ गई हूँ और इन लोगों की ऐसी मस्ती चलती रहती है। हर टाइम मुझे बस इनसे चिल्लाना ही पड़ता है। और Divya थोड़ा है कि एक दो काम अपने से कर लेती है, अपने उसको तो पूरे तरीके से मुझे ही रेडी करना पड़ता है। और अभी देखिए उसके बाद फिर मैं आपसे मिल रही हूँ, अभी बज रहे हैं पौने नौ और पूरा मैंने जहाँ झाड़ू लगाना बाकी है रूम में पहले, क्योंकि काफ़ी वीडियो में आपने देखा भी होगा क्योंकि कितना बुरी तरीके से फैला होता है, आधा घंटे के समथिंग इसको मुझे सेट करने में लग जाता है। और कभी-कभी थोड़ा सा मूड सही नहीं होता है, मतलब होता है ना कभी काफ़ी सारी चीज़ें हैं, काफ़ी सारी बातें हैं जो बस दिमाग में चलती रहती हैं, तो फिर मुझे आ, मैं टीवी में इस तरीके से गाने चला लेती हूँ और फिर फालतू की चीज़ों में, फालतू की बातों में ध्यान नहीं जाता है और बस अपना काम करती रहती हूँ। तो आधे घर की झाड़ू पहले लग गई थी और फिर ये मेरे रूम से बाहर का तरफ का जितना भी है ना उसकी मैं अब लगा दूँगी, क्योंकि बच्चे नहीं निकलते हैं तो ये फिर झाड़ू लगाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है। और ये हैं काफ़ी सारे बर्तन, इनको मुझे धोना है और बर्तन वर्तन धो दिए क्योंकि फिर इस छोटी सी वीडियो में क्या क्या आपको दिखाएँ, इसलिए मैंने दिखाया नहीं। और यहाँ पे सिंपल सी सब्जी छौंकी है आलू गोभी की, क्योंकि अब होने लगी है हमारे खाने की तैयारी, सुबह ही बन जाता है जैसे मैंने आप लोगों को बताया भी है। तो ये पालक मैंने रख दिया उबलने के लिए, इसका बनाऊंगी मैं रायता, पालक का बथुए का रायता बहुत अच्छा लगता है खाने में भी और सेहत के लिए भी अच्छा रहता है सर्दी के टाइम पे। तो बस मैंने इसको ना सिलबट्टे पे ला के बारीक सा पीस लिया है और अब मैं इसमें डाल दूँगी जो मैंने आपको दिखाया था ना मक्खन मम्मी ने निकाल दिया था उसमें से, तो वो मट्ठा डाल दूँगी। और क्योंकि किसी ने मुझे पूछा था वीडियो में, मैं इसलिए दिखा रही हूँ, मैंने पहले एक दिन और बोला था कि पालक का रायता कैसे बनता है, तो बस इसमें डाल दिए हैं सारी चीज़ें, नमक मिर्ची सब कुछ। और जब चूल्हे पे जैसे हम खाना बनाएंगे ना तो इसमें धुंगार और लगा देंगे, रख करके जैसे अंगार पे और तेल डाल के, बस इस तरीके से धुंगार लगाया जाता है। और फिर अभी मैंने आपको दिखाया था सब्जी रायता ये सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं। और यहाँ की झाड़ू पोछा मैंने सारा कुछ कर दिया है यहाँ का किचन का। और उधर अब मम्मी बना रही हैं रोटियाँ, क्योंकि अकेले मेरे पे काफ़ी काम हो जाता है फिर। और अभी मैं बज गए हैं साढ़े ग्यारह जब मैं आपको दिखा रही थी, तो बस अभी मैं नहा के आ गई हूँ, बारह से ऊपर का टाइम हो गया। और यहाँ हो लेती हूँ थोड़ा सा तैयार। और इसी तरीके का बिजी रूटीन रहता है मेरा सुबह से लेके।
अभी बज गए हैं साढ़े बारह और फाइनली अब जाके मैं फ्री हो पाई हूँ सुबह साढ़े पाँच बजे से। और काफ़ी मैंने काफ़ी हद तक बहुत मतलब कोशिश की है आपके साथ थोड़ा थोड़ा करके अपना पूरा मॉर्निंग का रूटीन शेयर करने की। तो बस फ्री होके अभी मैं जा रही हूँ खाना खाने के लिए, बस नहा के आई हूँ। और I hope आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और आज अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और मैं हो चुकी हूँ तैयार बस। और।
मम्मी जी बाहर कर रही हैं पूजा। आज बृहस्पतिवार है तो बृहस्पतिवार का व्रत रखती हैं। तो अभी लग गई है जोरों वाली भूख। चलिए फटाफट से खाते हैं खाना। सर्दियों में ना धूप की वजह से मेरा मतलब चेहरा बहुत जल्दी आ, लाल पड़ जाता है, पता नहीं क्यों। थोड़ी सी भी धूप में अगर खड़े हो जाओ, बैठ जाओ तो।
और बस अब मैं अपने लिए रख लूँगी खाना। और खाना बनता तो काफ़ी लेट है, लेकिन सर्दी का टाइम है, आधा घंटा भी अगर रख लेते हैं तो ठंडा हो जाता है। तो बस थोड़ा सा इन रोटियों को मैं दोबारा से गर्म कर लेती हूँ। और ये देखिए, ये है आज का हमारा सिंपल सा खाना, रायता, सब्जी, रोटी।
मैंने अपना लगा लिया है तो चलिए फटाफट से खाती हूँ खाना और आप लोग भी खा लीजिए। और इस वीडियो को करती हूँ मैं यहीं पे एंड, मिलती हूँ नेक्स्ट एक अच्छी सी वीडियो vlog के साथ में। और इस वीडियो को आप सभी ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार दें, लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.